Welcome to Study Watch. Team work, team work का मतलब साथ में काम करना, जिसे हम कह सकते हैं वर्क इन ग्रुप। ये इंग्लिश क्लास 5 के यूनिट 2 का थर्ड चैप्टर है, जिसका नाम है team work. Do you like to work and play with others? क्या आपको दूसरों के साथ काम करना और खेलना पसंद है? चलिए इस पोएम को देखते हैं। लेट्स सिंग एंड डांस, चलिए गाते हैं और नाचते हैं, डांस करते हैं। Team work, team work, together we can make our dream work. Team work, team work यानी साथ में काम करना, साथ में काम करना। टुगेदर का मतलब फिर होता है साथ में। We can make our dream work, हम अपने सपने को साकार कर सकते हैं। ड्रीम वर्क का मतलब हम यहाँ कह सकते हैं ड्रीम कम ट्रू। टुगेदर साथ में, we can make our dream come true, साथ में हम काम करके अपने सपने को साकार कर सकते हैं। Then we will share the joy of what we have done, team work everyone. तो देन फिर we will share the joy of what we have done, तो हम लोग शेयर करेंगे अपने आनंद को, अपने हैप्पीनेस को। जॉय का मतलब हैप्पीनेस, हम अपने हैप्पीनेस को शेयर करेंगे एक दूसरे के साथ जो हमने किया है। जो साथ में काम करने का आनंद है वो भी हम एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे, उसे बांटेंगे। टीम वर्क एवरीवन, साथ में काम करके सभी के साथ। एवरीवन का मतलब everybody, all. It's fun to shoot the basketball through the hoop, but if nobody passes then nobody shoots. It is fun to shoot the basket, basketball को शूट करना बड़ा अच्छा लगता है, बहुत मजे, बहुत मजा आता है। थ्रू द लूप, लूप में बास्केटबॉल को शूट करना, उसे फेंकना अच्छा लगता है। बट लेकिन इफ नोबडी पासेस, अगर कोई पास नहीं देगा, देन नोबडी शूट्स, तो फिर कोई भी शूट नहीं कर पाएगा। इसको आइए इस पिक्चर से समझते हैं हुप क्या होता है, आइए देखते हैं। ये जो चीज है ये, ये हुप है, ठीक, ये हुप, और इसमें कहा गया है कि इसको शूट करना, यानी ये बॉल फेंक, जब इसमें फेंकते हैं तो ये हो जाता है शूट, बास्केटबॉल को शूट करना, और ये है हुप में बॉल चली जाती। तो इसमें कहते हैं कि शूट करने में कितना मजा आता है, हुप में इस, इसमें बॉल डालना हुप में कितना मजा आता है अगर कोई पास ना दे। मान लीजिए एक दूसरे से लेकर के ही तो यहाँ तक पहुंचते हैं, अगर कोई पास नहीं देगा तो कोई भी फिर शूट नहीं कर पाएगा। इसका मतलब यह है कि हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, एक ही एक दूसरे की मदद से ही हम आगे बढ़ पाते हैं और हमारा जो मकसद है वो पूरा होता है। हमारी एक तरह से यहाँ पर ये बात कहने की कोशिश कवि या पोएट कर रहे हैं। अगली लाइन देखते हैं। And the relay race just can't go on if nobody wants to pass the baton. और जो रिले रेस है, जो साथ में लेकर के रिले करते हैं, साथ में जब दौड़ते हैं, वो भी पूरी नहीं हो सकती, वो भी नहीं चल सकती अगर कोई एक दूसरे को बैटन ना पास करना चाहे तो। अगर कोई बैटन पास नहीं करेगा तो ये रिले रेस भी पूरी नहीं हो पाएगी। ये भी एक तरह से टीम वर्क है, ये एक तरह का ग्रुप वर्क है, बिना एक दूसरे की मदद के नहीं हो पाएगा। तो हम जानते हैं रिले रेस जब साथ में दौड़ते हैं, और ये बैटन, बैटन इसमें देखिए ये है बैटन, ठीक, इसे एक दूसरे को पास करते हुए गोल तक पहुंचना होता है। ये भी एक तरह से Teamwork है, टीम के साथ खेला जाता है ये खेल भी, जिसमें रिले, ये जो स्टिक है जो डंडी जैसी दिखाई दे रही है, वो एक दूसरे को पास करते हैं, एक दूसरे को देता है, दूसरा तीसरे को, तीसरा चौथे को, तो इस तरह से वो लेकर के जो सबसे पहले पहुंचता है, और ये रिले होता है, कई लोगों के साथ इसे दौड़ करके खेला जाता है। तो इसकी बात कही जा रही है। We are the parts that make up the whole and we have got our eyes on a common goal. हम लोग छोटे-छोटे भाग हैं, छोटे-छोटे हिस्से हैं, जब साथ में आते हैं तो एक पूरा बन जाते हैं, हम कंप्लीट हो जाते हैं। मेक अप द होल का मतलब complete. And we have got our eyes on our common goal, और हमारी जो, आ, हमारी जो निगाह है, हमारी जो नज़र है, वो हमारे कॉमन गोल पर है। कॉमन का मतलब होता है सामान्य, जो सबका हो, जो सब में हो। अगर हम इस पोएम की बात करें तो मान लीजिए इस बॉल को शूट करके बास्केट हुप में डालना था, तो ये कॉमन क्या है, ये सबका गोल है, जो साथ में खेल रहे हैं वो कॉमन गोल ये है कि इसमें बॉल को शूट करके हुप में डाला जाए। तो इस तरह से इनकी नज़र सब इस पर रहती है, अगर इस पोएम की और खेल की बात करें तो। और ये लोग एक एक अलग अलग, मान लीजिए इनका जो भी जर्सी नंबर है, ये 5 जर्सी नंबर है, ठीक है, ये 1 जर्सी नंबर, तो ये अभी अलग-अलग हैं, ठीक है, ये पार्ट्स हैं, ठीक। लेकिन जब ये टीम साथ में खेलते हैं तो ये बन जाते हैं होल, ये कंप्लीट बन जाते हैं, ये पूरी एक टीम बन जाती है। Sometimes it can be a big plus when you और a me becomes an us. कभी-कभी ये बहुत बड़ा काम कर जाता है। प्लस का मतलब यहाँ पर है जुड़ना, अ, ज़्यादा फायदेमंद हो जाना। ये कभी-कभी ये बहुत अच्छा काम कर जाता है जब व्हेन यू एंड मी, जब तुम या मैं, हम बन जाते हैं तो, ठीक है, बिकम एन अस। तो इसका मतलब ये है कि हम म-, एक टीम में खेल रहे हैं, मान लीजिए ए एम खेल रहे हैं एक टीम में, तो ये अभी अलग-अलग हैं, ये इनसे कह सकते हैं यू और ये कह सकते हैं आई। तो अब ये दोनों जब साथ में हो जाएंगे तो ये बन जाएगा अस, ठीक है, हम जीत गए। अगर ये लोग साथ में खेलेंगे और जीत जाएंगे तो ये सबकी जीत होगी, एक लोगों की जीत नहीं होगी। तो हम लोग कहेंगे कि हमारी टीम जीत गई, हम जीत गए, ये नहीं कहेंगे सिर्फ मैं जीत गया, ठीक है। तो यहीं पर ये बात कही जा रही है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, अगर आप भी किसी को पढ़ाना या सिखाना चाहते हैं तो शेयर कीजिएगा, अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से आपको मिलेगी और अच्छी क्वालिटी की वीडियो और हमें मिलेगा हौसला, हमें मिलेगा एनकरेजमेंट। Thank you.